हे दोस्तों, स्वागत है आपके आपका हमारे HISTORY सीरीज में, जिसमें कि आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर टू का पार्ट टू, जिसमें कि हमने पार्ट वन में पढ़ा है कि किस तरह से सातवीं सदी से बारहवीं सदी तक नए नए राज्यों का उदय होता है, जिसमें आपका गुर्जर प्रतिहार वंश, राष्ट्रकूट वंश, पाल वंश, चोल वंश, चेर वंश और इस तरह से पांड्य वंश आदि नए नए राजवंशों का उदय इस समय काल में होता है। और हम ये भी देखते हैं कि किस तरह से इनकी व्यवस्थाएँ थी, कैसे कैसे नए राजवंशों का उदय होता है। आज हम पढ़ने वाले हैं आज की वीडियो में चोल राज्य के बारे में। तो ये चोल राज्य क्या है, कहाँ पर इसकी स्थिति है, इसके बारे में हम बहुत सारी जानकारियाँ, इसके साम्राज्य, इसकी कैसी कैसी व्यवस्थाएँ थी, कहाँ पर इस, किस, किस प्रकार के ये टैक्स देता था, लोगों से लेता था, तो इस प्रकार के हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में आज के वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अभी हमको यहाँ पर एक मानचित्र दिख रहा है, जिस पर कि चोल जो साम्राज्य था उसकी सीमा यहाँ पर दिखाई गई है। तो यहाँ पर ये देखिए, ये डॉट डॉट लाइन से इसकी सीमा दिखाई गई है। हमने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि ये डॉट डॉट लाइन की जो सीमा है यह है परिवर्तनशील सीमा, अर्थात कि जैसे ही यह राज्य क्या करता था, दूसरे राज्यों के साथ युद्ध करता था, तो उसमें या तो हार होती थी या तो जीत होती थी। अगर वह हार जाता है तो क्या होएगा, जो ये बाहर का जो राज्य है वह अंदर के अंदर तक अपनी सीमा बना देगा और इसकी सीमा चेंज हो जाएगी। अगर यह जीतता है तो वह बाहर जिस राज्य से को उसने जीता है वहाँ तक अपनी सीमा को विस्तार कर सकता है। तो इसमें हम देख पा रहे हैं कि जो आपका चोल वंश है उसके अंतर्गत किस तरह से वनवासी, गंगावासी, एरु, उरेयूर, मदुरई, पांड्यन जो साम्राज्य है और काकतीय, दक्षिण कलिंग आदि, वेंगी आदि क्षेत्र इसमें आ रहे हैं। इसमें नदियाँ भी आपको दिख रही हैं, दक्षिण भारत की मुख्य नदियाँ ये नीले जो लाइंस हैं उस, उसके द्वारा हमें दिख, देख, देख रहे हैं। तो इसके जो प्रमुख जो क्षेत्र उस समय थे वो कोच्चि हो गया, गंगई कोंड चोलपुरम हो गया, तंजावुर हो गया, ये क्षेत्र थे। तो यहाँ पर आज हम अभी हम पढ़ेंगे उरेयूर से तंजावुर तक। उरेयूर ये है, उरेयूर से तंजावुर तक हम ये पढ़ने वाले हैं। तो चोल वंश सत्ता में कैसे आया, चोल वंश सत्ता में कैसे आया, इसके बारे में हम अभी इस वीडियो में देखेंगे।
जो कावेरी डेल्टा में मुट्टरियार नाम से प्रसिद्ध एक छोटे से मुखिया परिवार की यह सत्ता थी।
वे कांचीपुरम के पल्लव राजाओं के मातहत थे। हमने देखा था ये मातहत कौन होते थे? ये राजाओं के, जिनको राजा सामंत या मातहत बनाते थे, तो ये मुट्टियार जो थे ये क्या थे? मातहत थे। हमने ये भी देखा था कि अब कुछ मातहत या सामंत क्या थे, वे राजाओं के अधीन नहीं रहना चाहते थे, वे इनका जो इनकी गुलामी नहीं करना चाहते थे। तो फिर उन्होंने क्या कर दिया, अपने जो क्या है नए राज्य का निर्माण शुरू कर दिया। तो यहाँ पर देखिए, उरइयार के चोलवंशीय प्राचीन मुखिया परिवार के विजयालय ने नौवीं सदी के मध्य में मुट्टियारों को हरा करके इस डेल्टा पर कब्जा कर लिया। यह कौन सा डेल्टा है? यह है कावेरी नदी का डेल्टा। तो उसने यहाँ पर तंजावुर शहर और निशुंभ सुदनी देवी का मंदिर बनवाया। तंजावुर शहर का भी निर्माण करवाया और यह मंदिर का भी निर्माण करवाया। जो ये विजयालय के उत्तराधिकारियों ने पड़ोसी इलाकों को जीत लिया और उसका राज्य अपने क्षेत्रफल तथा शक्ति दोनों में बढ़ गया। अब उस उनके राज्यों का विस्तार किसने किया? जो उसके उत्तराधिकारी बाद में आए, विजयालय के उत्तराधिकारी, उन्होंने क्षेत्रफल से भी और सेना शक्ति के रूप में भी राज्य का विस्तार किया। तो दक्षिण और उत्तर के जो पांड्यन थे, आपने देखा होगा पांड्यन कहाँ थे? पांड्यन आपके तमिलनाडु, जो वर्तमान तमिलनाडु है उसके दक्षिणी छोर पर तो ये पांड्यन साम्राज्य था। और जो पल्लव थे इनके इलाकों को भी अपने इस राज्य में मिला दिया। राजराज प्रथम जो थे वे थे सबसे शक्तिशाली चोल शासक, जिनका कि इतिहास में वर्णन है। तो नौ सौ पिचासी में यह राज, राज प्रथम राजा बना और उसी ने इनमें से ज़्यादातर क्षेत्रों पर अपने नियंत्रण का विस्तार किया। जो ये राज्यों पर, जो नए राज्यों को अपने में मिलाना था, यह ज़्यादातर किसने किया? इस राज राज प्रथम ने किया। उसने साम्राज्य साम्राज्य के प्रशासन का भी पुनर्गठन किया। उसके बाद जो राजराज का पुत्र था, जो राजेंद्र प्रथम, उसने अपनी नीतियों को जारी रखा। ठीक है, किनकी नीतियों को? अपने पिता की नीतियों को, राजराज की नीतियों को जारी रखा। और उसने गंगा घाटी, श्रीलंका तथा दक्षिण पूर्वी एशिया के देशों पर भी हमला कर दिया। इन अभियानों के लिए उसने एक जल सेना बनाई। अब देखिए, श्रीलंका तो हमारे जो भारत उपमहाद्वीप है उससे दूर है, तो यहाँ जाने के लिए एक क्या चाहिए? जल सेना की ज़रूरत है। तो यहाँ पर भी उसने अटैक किया। तो इतने समृद्ध और शक्तिशाली हो गए थे उस समय के राजा, जो कि दूसरे देशों में जाकर के भी अटैक करने लग गए थे।
इसके बाद हम देखते हैं भव्य मंदिर और कांस्य मूर्ति। जो राजराज और राजेंद्र प्रथम हैं, इन्होंने तंजावुर और गंगई कोंड चौरपुलम पुरम के बड़े मंदिर स्थापत्य और मूर्तिकला की दृष्टि से एक चमत्कार हैं। इनमें स्थापत्य कला और मूर्तिकला बहुत ही सुंदर तरीके से झलकती है। तो चौल मंदिर अक्सर अपने आसपास विकसित होने वाली बस्तियों के केंद्र बन गए थे। ये शिल्प उत्पादन के केंद्र थे। ये मंदिर शासकों और अन्य लोगों द्वारा दी गई भूमि से ही संपन्न होते थे। इस भूमि की उपज उन सारे विशेषज्ञों का निर्वाह करने में खर्च होती थी जो मंदिर के आसपास रहते थे और उन उसके लिए काम करते थे, जैसे पुरोहित हो गया, मालाकार हो गया, बावर्ची हो गया, मेहतर हो गया। तो इन लोगों का जो खर्च, जो संगीतकार हो गया, जो नर्तक हो गया, इन लोगों का जो खर्चा आता था वो कहाँ से आता था? जो राजा ने जो मंदिर के लिए जो ज़मीन दान करी है उससे जितना भी कर वसूला जाएगा या जो भी उससे संसाधन प्राप्त होंगे वह इन लोगों की पूर्ति की जाएगी उन संसाधनों से। दूसरे शब्दों में मंदिर सिर्फ पूजा और आराधना के लिए ही स्थान नहीं थे, वे क्या थे? आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र भी थे। क्यों? क्योंकि मंदिरों को दान दिया जा रहा था। जब मंदिरों को दान दिया जा रहा था तो वहाँ से आ, कर वसूला जा रहा था, तो आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से समाज का इसमें क्या है, महत्वपूर्ण योगदान है। और सांस्कृतिक जीवन के केंद्र भी क्या थे? मंदिर थे। मंदिरों के साथ जुड़े हुए शिल्पों में सबसे विशिष्ट था कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम। तो चौल कांस्य प्रतिमाएं संसार की सबसे उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाओं में गिनी जाती हैं। यह आपको एक चित्र में दिख पा रहा है, ये कांस्य प्रतिमाएं हैं। तो ज़्यादातर ये प्रतिमाएं जो होती थी वे देवी देवताओं की होती थी, लेकिन कुछ प्रतिमाएं भक्तों की भी बनाई गई। जो भक्त क्या हो गए, प्रसिद्ध हो गए, उनकी भी इस तरह की कांस्य प्रतिमाएं बनाई गई। चो चौलों की कई उपलब्धियां कृषि में हुए नए विकासों के माध्यम से संभव हुई। यहाँ पर आपको कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में मिलने से पहले कई छोटी छोटी शाखाओं में बढ़ जाती है। यह हम आपको बताएंगे कि जो कावेरी नदी का डेल्टा बनता है वहाँ पे क्या होता है, एक समतल क्षेत्र, जब जब कोई भी नदी कहाँ से आती है, किसी पहाड़ पर्वत से आती है, तो वह जब समतल क्षेत्र में प्रवाहित होती है तो वह अपने बहुत सारी शाखाओं में बढ़ जाती है। जब यह शाखाओं में बढ़ जाती है तो क्या होता है, तो जो यहाँ पर क्या हो जाता है, इस जो अपने साथ ये मलबा मिट्टी, उपजाऊ मिट्टी बहा करके ला रही है, तो वह इस क्षेत्र में उसको छोड़ देती है और अपने आप समुद्र में चली जाती है। तो यह जो मिट्टी होती है वह बहुत उपजाऊ होती है। जब यह उपजाऊ होती है तो इसमें कृषि के लिए विशेषतः जो चावल की खेती है, जो चावल के लिए क्या होती है, आर्द्रता बहुत चाहिए होती है, तो यहाँ पर चावल की खेती बहुत अच्छी होती है। तो हालाँकि तमिलनाडु के दूसरे हिस्सों में भी कृषि पहले से ही विकसित हो चुकी थी, पर पाँचवीं और छठी सदी में आकर ही इन इलाकों में बड़े पैमानों पर खेती शुरू हो पाई। कुछ इलाकों में जंगलों को साफ कराया गया, कुछ दूसरे इलाकों में ज़मीन को समतल किया गया। डेल्टा क्षेत्रों में बाढ़ को रोकने के लिए तटबंध यानी कि बांध बनाए गए और पानी को खेतों तक ले जाने के लिए नहरों का भी निर्माण हुआ। कई क्षेत्रों में एक साल में दो दो फसलें भी उगाई जाती थी। यहाँ पर हमने अभी बताया आपको ये चौल कांस्य प्रतिमा है। तो इसके बाद ये आप देख सकते हैं इस तरह से नौवीं शताब्दी में जो तमिलनाडु का यह क्या है, एक जलद्वार है। हौज से नदी की शाखाओं में पानी के प्रवाह को इसके जरिए नियंत्रित किया जा रहा है और इस पानी से खेत के लिए सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध कराया जा रहा है। तो कई जगहों पर फसलों की सिंचाई कृत्रिम रूप से भी करनी प्रारंभ हो गई थी, क्योंकि वहाँ पर क्या होता था, सिंचाई के लिए कई पद्धतियाँ यहाँ पर अपनाई जाती थी। कुछ इलाकों में कुएँ खोदे गए, कुछ अन्य जगहों में बारिश के पानी को इकट्ठा करने के लिए क्या बनाए गए, विशाल सरोवरों का निर्माण हो गया, कुएँ बनाए गए बहुत विशाल। यहाँ पर सिंचाई के काम में योजना की ज़रूरत होती है, जैसे श्रम और संसाधनों को व्यवस्थित करना, इन कामों को देखरेख करना और यह तय करना कि पानी का बंटवारा कैसे किया जाए। ठीक है, तो इस तरह के जो ज़्यादातर नए शासक थे वे साथ-साथ ही गांव में रहने वाले लोगों ने इन गतिविधियों में सक्रिय भूमिका और दिलचस्पी निभाई। ठीक है, क्या होता था कि भाई अब कृषि का कार्य करना है तो उसके लिए श्रमिक चाहिए, उसके लिए जो संसाधनों की व्यवस्था है, अब जो पानी की आपूर्ति आप कर रहे हो इनकी भी अच्छे से बंटवारा होना चाहिए। तो इन सब व्यवस्थाओं को तरीके से वहाँ पर किया गया। साम्राज्य और प्रशासन, इसके बारे में हम देखते हैं। तो प्रशासन किस प्रकार से गठित होता है। किसानों की बस्तियां जो उस समय क्या कहलाती थी, उर कहलाती थी, उर, सिंचित खेती के साथ बहुत ही समृद्ध हो गई थी। इस तरह के गांव के समूहों को नाडु कहा जाता था। ग्राम परिषद और नाडु न्याय करने और कर वसूलने जैसी कई प्रशासकीय कार्य करते थे। वह लाल जाति के जो धनी किसान थे उनको केंद्रीय चोल सरकार की देखरेख में नाडु के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल था। उनमें से कई धनी भूस्वामियों को चोल शासकों ने सम्मान के रूप में मुवेंद वेलन यानी कि तीन राजाओं को अपनी सेवा प्रदान करने वाला किसान, अरइयार प्रधान जैसी कई उपाधियाँ दे दी थी और उन्हें केंद्र में महत्वपूर्ण राजकीय पद सौंप दिए थे। तो उस समय देखिए भूमि के प्रकार किस प्रकार के होते थे चोल साम्राज्य में। तो चोल अभिलेखों में भूमि की विभिन्न कोटियों का उल्लेख मिलता है। वेलन बगाई जो होते थे वे क्या होते थे, गैर ब्राह्मण किसान क्या होते थे, इस भूमि के स्वामी होते थे। ब्रह्मदेय जो कि ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि होती थी। साला भोग जो कि किसी विद्यालय के रखरखाव के लिए भूमि होती थी। देवदान तिरुन मटुक्कनी जो कि मंदिर को उपहार में दी गई भूमि होती थी। पल्ली चंदम जो कि जैन संस्थानों को दान दी गई भूमि होती थी। देखिए आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस कर पा रहे होंगे कि यदि तुम्हें कुछ किसी को दान करना है, चाहे वो मंदिर को है चाहे वो विद्यालय को है, तो वह सिर्फ और सिर्फ उस समय क्या होता था, भूमि का दान दिया जाता था। उस समय और कुछ था ही नहीं देने के लिए दान, तो वो भूमि का दान दे दिया। अब इस भूमि में तुम्हारे जितने भी संसाधन हैं, जितने भी संसाधन इन भूमि में हैं, इनसे जो भी कर, जो भी वस्तु, जो भी चीज़ प्राप्त होती है, उससे जो भी संसाधन या जो भी पैसा मिलता है माना, तो उस पैसे का उपयोग किया जाएगा उस मंदिर, उस जो, जो भी विद्यालय, जो भी चीज़ है, जो जैन संस्थान है, उनके कार्यों में उनका उपयोग किया जाता था। तो हमने देखा है कि ब्राह्मणों को समय-समय पर भूमि अनुदान दिया जाता था, उसे ब्रह्मदेय प्राप्त होता था, उसको ब्रह्मदेय बोलते थे, जिसको ब्राह्मणों को दान देना, ठीक है। तो परिणाम स्वरूप कावेरी घाटी और दक्षिण भारत के दूसरे हिस्सों में ढेरों क्या हो गई, ब्राह्मण बस्तियाँ अस्तित्व में आनी ही थी। अब ब्राह्मणों को जो दान देगा ब्राह्मण वहीं जाएंगे, तो ब्राह्मण गए, ब्राह्मण वहाँ पर क्या बन गई, खूब बस्तियाँ बन गई। तो, तो प्रत्येक ब्रह्मदेय की देखरेख प्रमुख ब्राह्मण भूस्वामियों की एक सभा के द्वारा की जाती थी। ये सभाएं बहुत ही कुशलतापूर्वक अपना काम करती थी। इनके निर्णय शिलालेखों में प्रायः मंदिरों के पत्थरों की दीवारों पर मिलते हैं। ब्यौरेवार दर्ज किए जा, जा, जाते थे उन पर। तो नगरम के नाम से ज्ञात व्यापारियों के संघ भी अक्सर शहरों में प्रशासनीय जो कार्य थे उनको संपादित करते थे। तमिलनाडु के चिंगलपुट जिले में उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेख में इस बात का सविस्तार वर्णन है कि ब्राह्मणों की सभा का संगठन कैसे था। सिंचाई के कामकाज, बाज, बाग बगीचों, मंदिरों के आदि की देखरेख के लिए सभा में विभिन्न समितियां थीं। इनमें सदस्यता के लिए जो लोग योग्य होते थे उनके नाम तालपत्र के छोटे-छोटे टिकटों पर लिखे जाते थे और मिट्टी के बर्तनों में रख दिए जाते थे और किसी छोटे लड़के को हर समिति के लिए एक के बाद एक टिकट निकालने के लिए कहा जाता था। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक सभा है। अब विभिन्न कार्य करवाने हैं आपको, जो मंदिर, जो आपके जो ब्रह्मदेय जो दे रखा है, जो दान दे रखा है ब्राह्मणों को, उसके लिए इन लोगों को इन्होंने एक सभा बनाई। इस सभा में बहुत सारे लोग थे जो अपने कार्य को बहुत ही अच्छे ढंग से करते थे। तो इस सभा में अब हर काम के लिए क्या करेगी, समितियाँ बनाएगी, समितियाँ बनेगी। तो समितियाँ बनाई गई तो जैसे बगीचे का काम ये करेगा, मंदिर का ये काम करेगा, तो इस तरह की ये समितियाँ बनाई गई। तो अब इन समितियों की का भी चुनाव होता था, जिसमें कि कागज़ पर लिख दिया जाता था, उसको किसी मिट्टी के बर्तन में रख दिया जाता था और अब एक छोटे से बच्चे को बोला जाता था इसको निकालो। जब वो जिसका नाम आता था वह उस समिति का प्रमुख होता था। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि किस तरह की उस समय व्यवस्था थी। अब आप देखते हैं तो अभिलेख और लिखित सामग्री, अभिलेख और लिखित सामग्री में हम देखते हैं तो उत्तर मेरूर अभिलेख के अनुसार सभा की सदस्यता क्या होती थी। तो सभा की सदस्यता के लिए इच्छुक लोगों को ऐसी भूमिका स्वामी होना पड़ होना ज़रूरी है जो जहाँ से भू राजस्व वसूला जाता है। यानी कि जो सभाएं थी उसका सदस्य केवल कौन बन सकता है, जिसके पास ऐसी भूमि हो जहाँ से कि टैक्स मिलता हो। उसके पास अपना घर होना चाहिए, उसकी उम्र 35 से 70 वर्ष की होनी चाहिए, उसे वेदों का ज्ञान होना चाहिए, उसे प्रशासनिक मामलों की अच्छी जानकारी भी होनी चाहिए और वह ईमानदार भी होना चाहिए। तो आप देख पा रहे हैं उस समय जो मतलब एक्सपीरियंस आदमी है 35 से 70 इयर्स का, उसे ही इस तरह की जिम्मेदारियां दी जाती थी। यदि कोई पिछले तीन सालों में किसी समिति का सदस्य रहा है तो वह किसी और समिति का सदस्य नहीं बन सकता। ये रूल्स हैं उन, उन सभाओं और जो समितियां हैं उनके रूल्स ये हैं। जिसने अपन, अपने या अपने संबंधियों के खाते जमा नहीं कराए हैं वह चुनाव नहीं लड़ सकता है। चुनाव लड़ने की पद्धति आपने देख ही ली है कि घड़े में कुछ पत्रियां डाली जाती हैं, उनसे चुनाव होता है। अभिलेखों में राजाओं और शक्ति संपन्न पुरुषों के बारे में तो जानकारियां मिलती हैं, लेकिन यह जानना खासा मुश्किल है कि साधारण मर्दों और औरतों का जीवन इस राज्य में कैसा था, क्योंकि जो भी वर्णन मिलते हैं वे मिलते हैं सिर्फ और सिर्फ बड़े-बड़े लोगों के, जो आपके सामंत हैं या जो राजा हैं उनके बारे में, लेकिन जो साधारण लोग हैं उनके जीवन के बारे में यहाँ पर ज़्यादा वर्णन नहीं मिल पाता है, क्योंकि इतिहासकारों ने ज़्यादा लिखा नहीं है। तो बारहवीं शताब्दी में तमिल कृति
पेरियापुराणम में कुछ उद्धरण है, उनके माध्यम से हम उस समय के समाज के, उस समय के जो छोटे वर्ग हैं उन लोगों के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो अड़नूर।